Hello friends, welcome to Genius Academy. कैसे हैं आप सब लोग और आप लोगों की तैयारी कैसी चल रही है KVS PGT या फिर TGT की? होप है कि इस साल पेपर होगा तो आप लोग कंटिन्यू रखिए अपनी तैयारी। और चलिए बाकी हमारे वीडियोस देखते रहिए। और हम जो कर रहे थे वो कर रहे थे लीनियर अलजेब्रा। लीनियर अलजेब्रा में जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है Eigen Values and Eigen Vectors. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप प्लीज़ इसको ध्यान से देखिए। जो फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बाकी लाइक और शेयर कर दो। चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करेंगे हम Definition से। Definition क्या कहती है कि अगर एक आपके पास गिवन Matrix है ए Matrix, और वो कैसा होना चाहिए, स्क्वायर Matrix होना चाहिए of order n cross n। तो consider the homogeneous system of equation. ये है आपकी equation A x is equal to lambda x और A minus lambda I x equal to zero, where A is given matrix and lambda is constant value and I is identity matrix and x is unknown matrix. Clear है? तो आपको ये a minus lambda I x is equal to zero ये पता होना चाहिए। एंड Eigen Values निकालने के लिए हमें सबसे पहले characteristics equation of given matrix निकालना पड़ेगा, जिसके लिए हमारा मेथड है determinant of A minus lambda I equal to zero. ये Eigen Values निकालने के लिए आपको अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। और सबसे पहले characteristics equation निकलेगी, then we have to find the roots of that characteristics equations. Clear? तो रूट्स फाइंड आउट करने पड़ेंगे और वो जो रूट्स हो गए हमारे वही हमारा Eigen Values होगी। रूट्स जैसे कैसे हो सकता है, अगर आपके पास टू क्रॉस टू Matrix है तो आपके दो रूट्स आएंगे, अगर थ्री क्रॉस थ्री है तो थ्री रूट्स आएंगे, मतलब Eigen Values थ्री आएगी फिर। क्लियर? और Eigen Vectors के लिए पहले आपको Eigen Values पता होनी चाहिए एंड then आपको ये अप्लाई करना है। अब देखिए, जैसे एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लेते हैं कि आपने लिखना कैसे है। मैं वैसे शॉर्टकट से ही करवाऊंगी, फिर भी जो ग्रेजुएशन के बच्चे हैं या कुछ जो फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में पढ़ते हैं वो देख रहे होंगे तो उनके लिए बता दूं कैसे आपने एग्जाम में लिखना है। जैसे सपोज आपके लिए है, आपके पास है एक Matrix है वन टू थ्री टू, ये है।
और आपको पता है कि लैम्डा आइडेंटिटी Matrix क्या होती है, लैम्डा बाद में बताते हैं, वन जीरो जीरो वन ये। तो लैम्डा आई क्या हो जाएगा, लैम्डा आई हो जाएगा आपका लैम्डा जीरो जीरो लैम्डा। तो आपको करना क्या है, आपको करना है determinant of lambda I equal to zero, A minus lambda I का डिटर्मिनेंट करना है। तो A is one two three two minus lambda I कितना है आपका, लैम्डा जीरो जीरो लैम्डा, ठीक है। अब मैं क्या करूंगी, माइनस करूंगी तो फर्स्ट वाले एलिमेंट में फर्क पड़ेगा, सेकंड वाले में नहीं, थर्ड वाले पे नहीं, और लास्ट वाले में पड़ेगा फर्क। तो अगर टू क्रॉस टू का है, ठीक है, तो मतलब यहाँ तक करने के लिए आपको ये डिटर्मिनेंट करना पड़ेगा। फिर इसके बाद यहाँ तक करने के लिए आपको ऐसे स्टेप में लिखने की जरूरत नहीं है अगर आप केवीएस का कोई भी एग्जाम क्लियर करना है अगर आपको, हाँ अगर आप आपको ऑब्जेक्ट सब्जेक्टेड है तो आपको करना पड़ेगा पेपर में, ठीक है, एग्जाम है अगर आपका। और अगर आपका ऐसा है कि ऑब्जेक्टिव में करना है तो आपको ये स्टेप लिखने की जरूरत नहीं है, हम डायरेक्ट शॉर्टकट तरीके से करेंगे। क्लियर है। वैसे ही हमने क्या करना है, थ्री क्रॉस थ्री के लिए भी ऐसे बना के फिर इसका डिटर्मिनेंट करना है। चलिए करते हैं, शॉर्टकट क्या है, फिर हम क्वेश्चन के जरिए समझेंगे, आपको आसानी से समझ आ जाएगा। Characteristics equation निकालनी पड़ेगी सबसे पहले Eigen Values के लिए। तो जो हमारा फर्स्ट है वो है टू क्रॉस टू मैट्रिसेस। तो टू क्रॉस टू मैट्रिसेस के लिए आपको ये characteristic equation आएगी, ये आपको याद रखना है। जैसे मैंने कहा कि आपके पास है कोई given matrix A B C D, तो मेरी इक्वेशन क्या हो जाएगी direct, A minus lambda I equal to zero के बाद जो इक्वेशन होगी, पहले इसमें हम वैल्यूज पुट करेंगे, क्या इक्वेशन होगी, lambda square minus A plus D then lambda plus determinant of A, A का डिटर्मिनेंट कितना है, A D minus B C equal to zero. This is characteristic equation of two cross two matrices. और आप बाकी ध्यान रखिए कि पहले प्लस होगा, फिर माइनस होगा, फिर प्लस होगा। आपका जो थ्री क्रॉस थ्री मैट्रिसेस है उसके लिए भी आपको ये इक्वेशन, characteristic equation निकालने के लिए ये याद रखना पड़ेगा, lambda cube sum of diagonals lambda square sum of diagonal minors lambda minus A determinant. अब देखिए सम ऑफ डायगोनल्स तो आपको पता ही होगा, एक एग्जांपल ले लेते हैं, एक सम ऑफ डायगोनल्स बता देती हूँ, एक सम ऑफ डायगोनल माइनर्स क्या होते हैं, आपको ये पता होना चाहिए। और दूसरा चीज, पहले प्लस है, then minus है, फिर प्लस है, फिर आपका क्या है, माइनस है, ये भी आपको पता होना चाहिए। अब मुझे बताना है कि सम ऑफ डायगोनल्स क्या होता है। तो देखिए कोई एग्जाम्पल ले लेते हैं। सपोज आपके पास एक Matrix है, तो सम ऑफ डायगोनल्स आपको पता है क्या होगा, वन टू एंड फोर। तो सम ऑफ डायगोनल्स मेरा आ जाएगा equal to one plus two plus four, that is seven. Clear. Next क्या है, सम ऑफ डायगोनल माइनर्स। अब ये क्या होता है, ये थोड़ा ध्यान से देखिए। सबसे पहले आपने क्या करना है, जो आपके पास वन है इसको नेग्लेक्ट करना है, मतलब जो वन है आपकी इसकी first row and first corner column neglect करनी है। तो क्या बचा आपके पास, ये बचा two one minus four and four, two one minus one and four, this one. कैसे लिखूंगी मैं, पहले लिखूंगी two one minus one and four plus, अब आपने क्या इग्नोर करना है, ये वाला चीज, मतलब इसकी second row second row second column second row second column ignore करेंगे तो क्या बचेगा, वन जीरो वन फोर। तो नेक्स्ट लिखूंगी one zero one four plus and last क्या करना है, लास्ट आपको पता चल गया होगा, ये ये आपका इग्नोर करना है, मतलब थर्ड रो और third column, third row and third column ignore करेंगे तो क्या बचा, this one, one zero zero two, one zero zero two. बस ये आपका सम कर देना है डिटर्मिनेंट करके, तो मतलब वो है सम ऑफ डायगोनल माइनर्स। तो कितना हो जाएगा, eight plus one nine, four minus zero four and next two, that means fifteen. तो सम ऑफ डायगोनल्स क्या हो गया आपका फिफ्टीन, सम ऑफ डायगोनल्स आपका सेवन हो गया and sum of diagonal minors आपका फिफ्टीन हो गया है। ये आ गया तो बहुत इजी हो गया। बाकी आपको थ्री क्रॉस थ्री का डिटर्मिनेंट भी आता है। तो इसकी इक्वेशन अगर मैं बनाना चाहूँ कैसे बनेगी, देखिए lambda cube three cross three minus sum of diagonals कितना है सेवन, साथ में लैम्डा स्क्वायर, फिर होता है plus sum of diagonal minors, sum of diagonal minors ये है तो कितना है वो फिफ्टीन, साथ में लैम्डा माइनस डिटर्मिनेंट। तो अगर आप इसका डिटर्मिनेंट देख करेंगे तो ये तो जीरो है तो कितना होगा एट प्लस वन, तो डायरेक्ट आपका डिटर्मिनेंट कितना है नाइन है, तो नाइन इक्वल टू जीरो। ये आपकी characteristic equation है for three cross three matrices, ये जो आपका गिवन Matrix है इसके लिए। देखिए क्वेश्चन करते हैं तो आपको समझ आ जाएगा। फर्स्ट है हमारा find the eigen values and eigen vectors. करना कैसे है देखिए, सबसे पहले अब मुझे ये लिखने की जरूरत नहीं है ना कि आप ए माइनस लैम्डा आई इस फॉर्म में लिखने की जरूरत नहीं है। अगर लिखना चाहते हो तो लिख सकते हैं कैसे, पहले वाले में फर्क पड़ेगा one minus lambda two two and last वाले में फर्क पड़ेगा फोर माइनस लैम्डा का डिटर्मिनेंट इक्वल टू जीरो। अब आप ऐसे भी सॉल्व कर लीजिए, आपको बहुत टाइम लग जाएगा, इसलिए मैं नहीं करूंगी ऐसे सॉल्व, ठीक है। तो मुझे पता है फॉर टू क्रॉस टू के लिए मैंने क्या कहा था, lambda square minus A plus D lambda plus A determinant equal to zero, ठीक है, where lambda square minus A plus D one plus four Five lambda plus determinant of A four minus four कितना हुआ? ज़ीरो। तो ये क्या हो गया आपका? Lambda square minus five lambda equal to zero. That means lambda common ले लीजिए तो lambda equal to zero and five. This is eigen values, ठीक है। तो मतलब दो Eigen Values है क्योंकि टू क्रॉस टू Matrix है, तो एक लैम्डा वन ले लो, एक लैम्डा टू ले लो, या फिर दोनों को ऐसे ही रखो। ये है आपका Eigen Values निकालने का मेथड। अब देखिए नेक्स्ट Eigen Vectors कैसे निकालते हैं। Eigen Vectors निकालने के लिए आपको क्या पता होना चाहिए, जो मैंने क्या कहा था, A minus lambda I X equal to zero, इस फॉर्म में लिख लीजिए। तो एक तो था one minus lambda, two two four minus lambda, A minus lambda I ये है। एक्स क्या है आपका, एक्स आपकी अननोन Matrix है, तो इसको हम एक्स वन और एक्स टू लिख लेते हैं इक्वल टू जीरो। ये एक्स की जगह ये लिखा और ए माइनस लैम्डा वाई की लैम्डा आई की जगह ये है। अब मेरे पास दो वैल्यूज आई है, एक तो लैम्डा इक्वल टू जीरो और एक है लैम्डा इक्वल टू फाइव, दो वैल्यूज है Eigen Values. तो पहले मैं इस वाले में lambda equal to zero put करती हूँ, तो क्या हो जाएगा, one minus zero one two two four minus zero four, ये है x one x two equal to zero. और आप सॉल्व करिए, कैसे सॉल्व करते हैं, जैसे इसको मल्टीप्लाई फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से, x one plus two x two equal to zero, यहाँ से क्या हो गया x one minus two x two, एक ही इक्वेशन। अब अगर दूसरी निकालना चाहे सेकंड रो को फर्स्ट कॉलम से, two x one plus four x two equal to zero, that means x one minus two x two. देखिए आप दोनों इक्वेशन सेम निकल रही है, ठीक है, कि एक्स टू क्या पुट करें, तो एक्स टू हम क्या पुट कर सकते हैं, एक्स टू हम के पुट कर देते हैं, चाहे इसमें पुट करो चाहे इसमें पुट करो। एक्स टू को अगर के पुट करेंगे तो एक्स वन कितना हो जाएगा, माइनस टू के, तो that mean जो आपका एक्स है वो हो गया के माइनस टू के, और के कॉमन भी ला सकते हैं तो वन और माइनस वन, ये है आपका eigen vectors for lambda is equal to zero. अब हमें दूसरा कौन सा निकालना है, लैम्डा इक्वल टू फाइव के लिए निकालना है, तो हम यहाँ पे फाइव पुट कर लेते हैं लैम्डा की जगह, तो क्या हो जाएगा, one minus five minus four two two and यहाँ हो जाएगा माइनस वन। कैसे हो जाएगा ये, minus four two for lambda equal to five के लिए two minus one and then x one x two equal to zero. Same equation है, देखो मल्टीप्लाई कीजिए, दोनों एक जैसी इक्वेशन आएगी, minus four x one minus two x two, that means x two x one equal to x two. यहाँ भी पुट कर दीजिए, एक्स वन को के पुट कर दीजिए तो एक्स टू कितना हो जाएगा, टू के।
X one equal to K. तो आपका एक्स क्या आया, X one over X one X two, तो X one is K, X two is two K, तो आप कॉमन भी ले सकते हैं, देन वन एंड टू। ये है आपका नेक्स्ट, जब लैम्डा फाइव था तो ये आपका आइगन वेक्टर है। आई होप क्लियर है, आपको ऐसा करना पड़ेगा। Eigen Vectors निकालने के लिए कोई शॉर्टकट नहीं है, बस Eigen Values निकालने के लिए शॉर्टकट है, तो आपको ये अप्लाई करना ही पड़ेगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, आपको समझ आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए, Eigen Values and Eigen Vectors निकालना है यहाँ पे कैसे करेंगे, A minus lambda I equal to zero determinant करना है। तो अब मैं डायरेक्ट कर दूं, ये मुझे पता है टू क्रॉस टू है, तो क्या लिखूंगी मैं, लैम्डा स्क्वायर माइनस, पहले प्लस फिर minus, A plus D one plus two lambda, फिर है plus determinant of A two minus six, ऐसे लिख दो डायरेक्ट। तो ये हो गया lambda square minus three lambda minus four equal to zero. अब हमें पता है, ये तो सबको आता ही है, स्प्लिटिंग करना है, फोर वन ज़ा and one one, lambda equal to four and minus one. ठीक है, साइन चेंज होते हैं, ये मैंने शॉर्टकट से किया, जिसको नहीं आता वो शॉर्टकट वीडियो देख ले। तो ये लैम्डा की दो वैल्यूज है, मतलब Eigen Values. ठीक है, तो पहला हमारा lambda equal to minus one, तो हमें क्या लिखना है, A minus lambda I X equal to zero, इस फॉर्म में लिखना है। ए क्या है हमारा, A one two three two, lambda I minus करो, माइनस लैम्डा यहाँ पे होगा और यहाँ पे लैम्डा माइनस होगा, और एक्स क्या है, X one X two equal to zero. अब हमें जो ये इक्वेशन है इसमें पुट करना है, पहले लैम्डा माइनस वन फिर लैम्डा फोर। तो सबसे पहले हम लैम्डा माइनस वन पुट करेंगे, यहाँ पे पुट कर लेती हूँ lambda equal to minus one, यहाँ पुट कीजिए, पहला हो गया टू, फिर टू थ्री एंड थ्री, ऐसे हो गया, and X one X two equal to zero. अब देखिए आप two X one plus two X two या three X one plus three X two, equation same आ रही है, तो क्या हो रही है, एक ही निकाल देते हैं, two X one two X two equal to zero, तो ये हो जाएगा आपका X one equal to minus X two. किसी एक को पुट कर दीजिए के एक्स टू को के पुट कर लेते हैं, तो एक्स वन और एक्स टू क्या क्या आ जाएगा, एक्स वन आपका के और दूसरा माइनस के। अब के अगर आप कॉमन ले गए तो ये क्या वैल्यू आ जाएगी, वन एंड माइनस वन और के कॉमन। ये है आपका eigen vectors when lambda equal to minus one. Next देखिए, when lambda equal to four, तो A minus lambda I X में पुट करना है, one minus four Minus three two three and next था टू माइनस फोर तो minus two, x one x two equal to zero. यहाँ से भी सेम इक्वेशन है, देखिए दोनों से मल्टीप्लाई करके आप कैसे भी कर लीजिए, एक ही इक्वेशन लिखूंगी मैं। तो यहाँ पे हो गया आपका three x one equal to two x two, that means x one is equal to two by three x two, ऐसे हो गया। तो आप एक को के ले लेंगे, तो किसको के ले लेंगे, अब के लेने की जरूरत नहीं है। देखिए यहाँ फ्रैक्शन में है वैल्यू, तो मैं एक्स टू को क्या ले लूँ, थ्री पुट कर लेते हैं, तो एक्स वन कितना हो जाएगा, two by three into three, cancel हो गया, एक्स वन कितना आ गया, टू। तो that means x one x two जो वैल्यू आई वो है टू एंड थ्री, एक ये वैल्यू है वो लैम्डा इक्वल टू फोर है। I hope clear है। अब थ्री क्रॉस थ्री वाला करते हैं तो आपको जो कंफ्यूजन है वो इसमें क्लियर हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब नेक्स्ट क्वेश्चन करना है आपको थ्री क्रॉस थ्री वाला, जिसके लिए आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए था। कौन सा वाला, ये वाला, ठीक है, this one, ये आपको फॉर्मूला याद रखना है। तो मुझे सम ऑफ डायगनल्स निकालना है, सम ऑफ डायगनल माइनर्स निकालने हैं, ए डिटर्मिनेंट निकालना है, तो मेरी characteristic equation आ जाएगी। करते हैं तो सबसे पहले सम ऑफ डायगनल्स, ये हो गया one plus five plus one that is seven. Next है सम ऑफ डायगनल माइनर्स, ये है सबसे पहले ये first row first column neglect करनी है तो फाइव वन वन, फिर ये नेग्लेक्ट करना है second row second column, then one three three one and last third row third column neglect करनी है तो वन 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 फाइव। इनका डिटर्मिनेंट फाइव माइनस वन फोर, ये हो गया one minus nine minus eight plus five minus one four, that means क्या आ गया आपका जीरो आ गया। अब आपको लास्ट जो करना है वो डिटर्मिनेंट करना है। डिटर्मिनेंट सबको पता है five minus one minus one minus three plus three one minus fifteen, that is four plus two and fourteen three ज़ा forty two, that means minus thirty six आपका डिटर्मिनेंट आ गया। तो अब हम इक्वेशन में लिखते हैं लैम्डा क्यूब, पहले प्लस आता है माइनस, सम ऑफ डायगनल्स सेवन था, plus sum of diagonal minors zero आया था, माइनस और डिटर्मिनेंट भी मेरा माइनस थर्टी सिक्स था। तो बस होगी equation, that means lambda cube minus seven lambda square plus thirty six equal to zero. अब जिसको यहाँ पे मेथड नहीं पता होगा वो यहीं फंस जाएगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे रूट नि-, रूट्स निकालने पड़ेंगे। क्या करना पड़ेगा, hit and trial method, when lambda equal to three put कीजिए twenty seven minus sixty three plus thirty six, तो ये आपका क्या आ गया, जीरो आ गया। तो जीरो आ गया, that means एक आइगन वैल्यू मेरी ये है। तो हम क्या करते हैं, शॉर्टकट मैंने सिखाया था आप लोगों को, पहले लिखेंगे कोएफिशिएंट लैम्डा क्यूब का, लैम्डा स्क्वायर का, लैम्डा का एंड कांस्टेंट टर्म, ठीक है। तो ये वन एज इट इज यहाँ लिख देते हैं। देन क्या करते हैं, वन थ्री ज़ा थ्री यहाँ लिखेंगे, यहाँ एडिशन करेंगे माइनस फोर आएगा, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व माइनस भी था, फिर यहाँ एडिशन करेंगे माइनस ट्वेल्व, फिर ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स एडिशन करेंगे जीरो। अगर ये जीरो है तो ठीक है, दैट मीन्स फर्स्ट है lambda square minus four lambda and minus twelve equal to zero. Quadratic equation six two ज़ा ट्वेल्व माइनस फोर आ गया, तो that means lambda equal to, बाद में साइन चेंज हो जाते हैं, six and minus two and एक था थ्री। ये है eigen values, lambda is equal to six minus two and three. इसे इजी और इसे शॉर्टकट नहीं हो सकता कुछ, आप ट्राई कीजिए जो दूसरा मेथड है तो आपको पता चल जाएगा। सबके अलग अलग Eigen Vectors हो गए, वो फाइंड आउट करने हैं। लैम्डा माइनस टू के लिए अलग, सिक्स के लिए अलग एंड थ्री के लिए अलग। सबसे पहले हम Eigen Vectors निकालने के लिए इक्वेशन लिख लेते हैं। क्या थी, A minus lambda I X equal to zero. तो हमारा जो ए था one one three one five one three one one, तो ए माइनस लैम्डा आई, तो लैम्डा माइनस करना पड़ेगा, तो कैसे कैसे, यहाँ पे माइनस लैम्डा, यहाँ भी माइनस लैम्डा, यहाँ भी minus lambda, and then x one x two x three equal to zero. अब देखिए, अब हमें सबसे पहले क्या लैम्डा की वैल्यू पुट करते हैं फटाफट। लैम्डा की वैल्यू माइनस टू पुट कर देते हैं, यहाँ पुट कर दीजिए, कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, ये थ्री वन थ्री वन, यहाँ कितना हो जाएगा seven, and next one three one one plus two and three. Clear है, lambda equal to minus two put कर दिया, तो कैसी इक्वेशन बनेगी, आप मल्टीप्लाई कर दीजिए three x one plus x two plus three x three, ठीक है। और दूसरा एक ये यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दीजिए x one plus seven x two plus x three, कोई भी दो इक्वेशन कर मल्टीप्लाई कर दीजिए, मतलब फर्स्ट कॉलम को फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से, सेकंड रो को सेकंड कॉलम से, कोई दो इक्वेशन लेनी है आपने। इक्वल टू जीरो, यहाँ भी इक्वल टू जीरो। अब करना क्या है, थोड़ा मेथड देखिए, मैं क्या करूंगी, x one x two x three, यहाँ पे एक्स टू पे माइनस लगाना है, बस इतनी चीज, बीच में इक्वल टू। अब आपको क्या करना है, एक्स वन को छोड़ के यहाँ पे क्या एक्स वन, इन दोनों का मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो कितना हो जाएगा, ये है आपका, यहाँ पे वन है, ये थ्री है, सेवन एंड वन, तो कितना हो जाएगा वन माइनस ये वन थ्री सेवन वन, ऐसे हुआ ना, तो वन माइनस ट्वेंटी वन, तो one minus twenty one minus twenty. Next x two को छोड़ के क्या है, थ्री थ्री वन वन, मतलब थ्री थ्री वन वन, तो थ्री माइनस थ्री कितना हो गया, zero. Clear. And next x three को छोड़ के ये वाला पोर्शन थ्री वन वन सेवन, ठीक है, तो twenty one minus one twenty. ये बिल्कुल इजी है, एक बार अगर नहीं समझ आया तो रिवाइंड कीजिए, ठीक है। तो बस हो गया एक्स वन, एक्स टू और एक्स थ्री की क्या वैल्यूज आई आपकी, minus twenty, zero and twenty. और भी कॉमन आ सकता है, तो अगर आपका कॉमन आ गया ट्वेंटी तो minus one, zero and one, ये है eigen vectors for lambda equal to minus two. Is it clear? अब यहाँ पे लैम्डा की वैल्यू हम सिक्स पुट करेंगे एंड then lambda हमारा थ्री भी था वो भी पुट करेंगे। तो पहले हम सिक्स पुट कर देते हैं, ठीक है। ये ही चेंज हो जाएगा आपका वन माइनस सिक्स, ये माइनस फाइव हो जाएगा, ये आपका माइनस वन हो जाएगा और ये आपका माइनस फाइव हो जाएगा। Clear? Lambda is equal to six, तो ये हो जाएगा minus one five one three one minus one one three one minus five. Then x two, x one, x two and x three. यहाँ भी क्या कहा मैंने, कोई दो इक्वेशन ले लीजिए, five x one plus x two plus three x three और नेक्स्ट ले लिया x one minus x two plus x three, ये ठीक है। और साथ में क्या करना है अब आपको, next method x one, x two and x three minus x two में इक्वल टू इक्वल टू, ये करना पड़ेगा आपको one three minus one and one, तो one plus three four and next one plus three and next हो जाएगा एक्स टू छोड़ के minus five three one and one, minus five minus three minus eight and last x three this one five and minus one that is four. तो x one, x two and x three की वैल्यू आपके पास आ गई, that is four four and four, ये एट है, फोर एट एंड फोर, ठीक है, ये कैंसिल हो गया। Is that clear? That means आपकी वैल्यूज जो आई आपकी कितनी आई, वन टू एंड वन, कॉमन ले सकते हैं आप फोर। तो this is eigen vectors for lambda equal to six. Next देखिए, when lambda is equal to three, तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पे लैम्डा की जगह थ्री पुट करना है, तो ये one minus three, five minus three, one minus three ये होगा, बाकी सेम रहेगी। तो क्या हो जाएगा आपका वन माइनस थ्री, डायरेक्ट लिख लेते हैं, one minus three minus two, one three as it is, one five minus three two and one and next three one and one minus three minus two. Next x one x two x three equal to zero. अब देखिए मैंने कहा था कोई दो इक्वेशन ले लीजिए, minus two x one plus x two plus three x three and next x one plus two x two plus x three. अब आपको क्या करना है, मैंने क्या कहा था x one minus x two और x three equal to equal to equal to, x one छोड़ के क्रैमर रूल जो हम अप्लाई करते हैं वही कर रही हूँ, one minus six minus five and next x two two this and this, ठीक है, minus two and minus three minus five, and last x three को छोड़ के this one minus four and minus one that is minus five, ये कैंसिल हो गया, that is x one x two and x three is minus five, five and minus five, which is equal to minus one, one and minus one. This is, ये आपकी क्या है, eigen vectors for lambda equal to three. लंबा है, एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आएगा जिसमें थोड़ा कम टाइम लगे, लेकिन आपको समझाना जरूरी है। लास्ट क्वेश्चन देखिए, इसको थोड़ा स्पीड में करेंगे, ठीक है। देखिए कैसे करना है। सबसे पहले मैंने बताया सम ऑफ डायगोनल्स, मैं डायरेक्ट लिख दूं sum of lambda cube equation लिख रही हूँ, पहले प्लस आता है फिर माइनस आता है। सम ऑफ डायगोनल्स ये ऐड कर देने, कितना हो गया सेवन, साथ में लैम्डा स्क्वायर प्लस देन कुछ आता है देन माइनस, ठीक है, यहाँ पे बाहर क्या आता है लैम्डा, देन माइनस, फिर आता है आपका determinant of A equal to zero, ठीक है। अब ये यहाँ क्या आता है, यहाँ पे आता है सम ऑफ डायगोनल माइनर्स, वो निकालने। इसको नेग्लेक्ट कीजिए तो ये दो है, first row first first column, तो two one minus one four plus second row second column को नेग्लेक्ट करेंगे one zero one four plus third row third column को नेग्लेक्ट करेंगे वन जीरो जीरो टू। तो ये आपका सॉल्व कीजिए, nine plus four plus two that is fifteen, and last A determinant भी निकाल देते हैं वन, तो ये भी नाइन हो गया। तो क्या है अब इक्वेशंस देखिए, lambda cube minus seven lambda square, यहाँ पे क्या डाल दीजिए fifteen, fifteen lambda minus A determinant minus nine equal to zero. अब क्या करना है, रूट्स फाइंड आउट करने हैं। सबसे पहले हिट एंड ट्रायल मेथड करेंगे, put lambda equal to one, जैसे ही आप वन पुट करेंगे one minus seven plus fifteen minus nine, ये क्या हो जाएगा आपका जीरो। दैट मीन्स एक आपका फैक्टर क्या है, एक आपकी आइगन वैल्यू वन है। तो हम कॉफिशिएंट लिखेंगे लैम्डा क्यूब का, लैम्डा स्क्वायर का, लैम्डा का एंड देन कांस्टेंट वैल्यू। सबसे पहले one as it is, one जा मल्टीप्लाई करेंगे वन, ऐड करेंगे माइनस सिक्स, मल्टीप्लाई करेंगे माइनस सिक्स, ऐड करेंगे नाइन, मल्टीप्लाई करेंगे नाइन, ऐड करेंगे जीरो। क्या है हमारा one minus six and nine, that means lambda square minus six lambda plus nine equal to zero. अब फैक्टर बनेंगे कितना, थ्री थ्री जा नाइन, तो माइनस एंड माइनस, तो लास्ट में साइन चेंज हो जाते हैं। तो लैम्डा की जो वैल्यू आएगी वो आएगी थ्री, थ्री और एक आपका वन। Eigen Values आपकी कितनी आ गई, तीन आ गई, लेकिन एक सेम है। अब मेरे को क्या करना है, Eigen Vectors के लिए A minus lambda I x equal to zero. तो हम क्या लिखेंगे, one minus lambda zero zero zero, यहाँ था टू तो माइनस लैम्डा वन, and next one minus one four minus lambda. ये है आपकी इक्वेशन एंड साथ में है x one x two x three equal to zero. हम क्या पुट करेंगे, एक बार लैम्डा इक्वल टू वन और एक बार लैम्डा इक्वल टू थ्री। थ्री दो बार है तो एक ही फाइंड आउट करना पड़ेगा, ठीक है। सेम इक्वेशन आएगी तो हम पुट कर देते लैम्डा वन, तो क्या आ जाएगा ये हमारा zero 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 one one and next one minus one and three, साथ में x one x two and x three equal to zero, ठीक है। तो ये हम सॉल्व करेंगे तो आप ध्यान से देखिए, ये दो इक्वेशन ऊपर वाली तो जीरो है, वो ये दो इक्वेशन आप मल्टीप्लाई कर दीजिए तो क्या हो जाएगा zero x one plus x two plus x three equal to zero, x one minus x two minus three x three plus हो जाएगा, ठीक है। यूज क्रैमर्स रूल, क्या कहा था आपको यहाँ पे यूज करने के लिए, x one minus x two x three, ठीक है। एक्स वन को नेग्लेक्ट कीजिए तो ये दो मल्टीप्लाई करने पड़ेंगे, three plus one four and next यहाँ पे zero minus one minus one, zero minus one minus one, is that clear. तो ये आपका आ गया, क्या हो गया x one x two and x three, four ये कैंसिल हो गया, वन एंड माइनस वन। ये है eigen vector when lambda is equal to one. For lambda equal to three तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लैम्डा की वैल्यू थ्री पुट करेंगे, one minus three minus two zero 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 minus one one and one minus one three minus four minus three one, बाकी x one x two x three equal to zero. कोई दो इक्वेशन आप मल्टीप्लाई कीजिए, जैसे ये कर देती हूँ मैं, तो zero x one minus x two plus x three equal to zero, next x one minus x two plus x three equal to zero. Same here, ऐसे ही अप्लाई कीजिए जैसे आपने अप्लाई किया, क्या हो जाएगा ये x one minus x two equal to x three, तो ये हो गया आपका, पहले ये दो करिए माइनस वन प्लस वन, तो पहला क्या हो जाएगा आपका zero, and next x two को नेग्लेक्ट करके ये zero and minus one minus one and next zero plus one one, तो ये कैंसिल हो गया। That means when lambda is equal to three, जो आइगन वेक्टर है आपका zero one and one when lambda equal to three. बहुत आसान है, बस थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है कि आप एक तो क्या याद रखें, ये जो इक्वेशंस है दो, ये आपको याद रखनी है, very important for two cross two and three cross three. मैं तो ऐसे ही करूंगी, आप बाकी मेथड से देखिए, जो ग्रेजुएशन में आपका मेथड है काफ़ी टाइम लग जाता है, इसमें बहुत आसान है, बस आपने टू क्रॉस टू के लिए तो बहुत ईजी है Eigen Values निकालने के लिए, आइगन वेक्टर के लिए कोई ऐसा मेथड नहीं है, वो आपको करना ही पड़ेगा। और eigen values for three cross three के लिए भी आपको ये थोड़ा सा ध्यान में रखना है। आई होप आपका क्लियर है, ठीक है। चलिए, ये था हमारा कि हम कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं eigen values and eigen vector. Next topic जो करेंगे हम प्रॉपर्टीज करेंगे, उससे हम इजीली Eigen Values और थोड़ा शॉर्टकट से फाइंड आउट कर सकते हैं, तो वो नेक्स्ट टॉपिक में करेंगे। तब तक के लिए प्रैक्टिस कीजिए ढेर सारी और हमारे वीडियोस देखते रहिए। बाकी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much.